देखो, संस्कृत उपसर्ग, पहले देखो उपसर्ग का परिभाषा देखो, ठीक है। तो उपसर्ग उस शब्दांश को कहते हैं जो किसी शब्द के पहले लगाकर उसका अर्थ बदल देता है, उसका अर्थ बदल देता है। जैसे देखो, है ना, उपसर्ग जो है अगर कोई शब्द के पहले लगेगा तो उपसर्ग, और शब्द के अंतिम में लगता है तो प्रत्यय उसको कहते हैं, ठीक है। प्रत्यय भी पढ़ना है और उपसर्ग भी पढ़ना है। तो इस क्लास में खाली उपसर्ग पढ़ेंगे, ठीक है, अगला क्लास में प्रत्यय पढ़ेंगे। तो जो प्रत्यय होगा वो शब्द के बाद लगेगा और यह शब्द के पहले लगे, ठीक है। शब्द के पहले लगकर और उसका अर्थ को बदल देगा, अर्थ को बदल देता है, है ना। जैसे देखो, मान लेते हैं पहला नंबर एग्जाम्पल लिए हैं प्रजोरहार, प्रजोरहार, प्रजोरहार। देखो हिंदी में उपसर्ग और संस्कृत में उपसर्ग लगभग सामान्य रहता है। अगर संस्कृत में याद हो गया तो समझो हिंदी वाला भी बन जाएगा, है ना, याद हो जाएगा, ठीक है। देखिए आप क्वेश्चन किस तरह से पूछता है वो भी बताते हैं, इसको याद करने का ट्रिक भी, ठीक है। देखो इधर, तो प्र अजोर हार, तो यह मिलकर क्या बनेगा, प्रहार। अब बोलो ये हार है जो कौची है, शब्द है, हार है जो, जिसका अर्थ कौची होता है, हारना। आप प्र है जो कौची है, उपसर्ग। अब बताओ हारह में जुटा प्र, तो ये बना दिया कौची, प्रहार। अब प्रहार का मतलब होता है बार करना, मारना, समझ में आ गया। किसी के ऊपर अगर वार करते हैं तो उसको प्रहार भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत है? इतना तक समझ में आया? तो प्र है जो क्या है, उपसर्ग, आहार है जो कौची है, हारना, है ना, और शब्द है। देखो इधर, अब प्रहारा कौची हो गया। अब बोलो हार में जुटा कौची, प्र। अब इसका अर्थ को बदल देता है कि नहीं, अर्थ बदल देता है। अब इसका अर्थ, अब हार माने हारना नहीं है ना, अब इसमें प्र जुट गया है तो प्रहार हो जाएगा। आई प्रहार का मतलब होता है वार करना। कोई दिक्कत है अभी? हम्म, नहीं ना। चलो दूसरा देखो एग्जाम्पल, आहार, आहार, हार मतलब हारना, आ, आ मतलब उपसर्ग, आ जो है क्या है, उपसर्ग है ना। अब यह मिलकर बनाएगा कौची, आहार। आहार को हम लोग क्या करते हैं, भोजन। आहार का अर्थ क्या होगा, भोजन। बताओ अब हार में कौची जुटा, आ, आ, आ कौची है, उपसर्ग। अब यह जुट कर बना देता आहार, आ इसका अर्थवे को कौची किया, बदल दिया, है ना। पहले हार माने हो रहा था हारना, और हमें खाली पहले लगा दिए आ, तो आहार हो गया, अर्थ बदल दिया, आहार का मतलब भोजन, है ना।
बहुत जगह देखते होगे बोरा उरा में भी लिखा रहता है पशु आहार, पशु आहार, है ना, तो यानी पशुओं का भोजन। समझ में आ गया? चलो देखो, तो अब क्वेश्चन है कि उपसर्ग कितने होते हैं? तो उपसर्ग जो है 22 होते हैं, है ना। 22 को आपको याद करना है, ठीक है। और इसी 22 से लगभग क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपको टेंथ क्लास में इससे क्वेश्चन एकदम आएगा ही आएगा, एकदम कन्फर्म है। समझ में आ गया? दो तीन क्वेश्चन तो एकदम आराम से पूछेगा ग्रामर से, और किससे? उपसर्ग से। आप प्रत्यय से भी पूछता है। तो इसमें सिर्फ अभी क्या पढ़ रहे हैं? उपसर्ग। अगला क्लास में प्रत्यय, तो दोनों खत्म हो जाएगा, उपसर्ग और प्रत्यय, है ना। अब देखो ये 22 गो लिख दिए हैं, 22 गो लिख दिए, अभी बाईसों को याद करना है। तो अगर ऐसे याद करेंगे हम लोग, मान लेते हैं प्र, परा, अप, सम, अनु, अब, निस, ऐसे करके अगर बाईसों याद करते हैं, ठीक है, तो कई बार होगा कि भूल भी सकते हैं। 22 गो ना है, एक दो गो थोड़े है, पाँच छः गो रहता है तो चलो नॉर्मली याद कर लेते हैं, समझ में आ गया। लेकिन बाईस बाईस ठो है, ठीक है। अब इसको कोई ट्रिक से याद किया जाए ताकि सब दिन के लिए याद रहे, है ना। तो देखो ट्रिक इसको गाना के रूप में बनाते हैं, ठीक है, यानी इसका रूप कौची देते हैं? गाना। जो ट्रिक है वो कौची है? गाना, यानी गाना की तरह गाना है। समझ में आ गया? कैसन गाना है ना? उपसर्ग का गाना, उपसर्ग के गाना, है ना। कोनो फिल्मी दुनिया के गाना नहीं, कैसन गाना? उपसर्ग के। तुमको भी कोई बोले कि गायक है तो बोलना हाँ, है ना, लो सुनो गाना, समझ में ये वाला सुनाना, समझ में आ गया? हाँ, उपसर्ग सुना देना। देखो इधर बढ़िया से, इसको गाने के रूप में याद रखना और उसी यादें होगा, है ना। एक बार, एक दो बार पहले हम गाते हैं, उसके बाद तुम लोग आना, ठीक है। पहले सुनो, देखो, है ना। और इससे शब्द जो बनेगा उसी, उसी से आपसे क्वेश्चन पूछेगा। पहले इसको याद करने का ट्रिक बता देते हैं, फिर ब-, बताते हैं कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए तो इसको गाना कैसे है, पर परा अपसम अनु अब निस निर दूस दूर आंग बी उत प्रति परि अति अधि अपि अभि सुनी उप। याद हो गया? ऐसे करके गाना है, है ना। देखो अब सब आ गया कि नहीं इसमें, है ना। अभी गाना याद रहेगा तो सब याद रहेगा, ठीक है। तो आंख बंद करके गाना है, समझ में आ गया। बोर्ड देख के थोड़े गाना है, है ना, आराम से एकदम। पर परा अपसम अनु अब निस निर दूस दूर आंग उत प्रति परि अति अधि अपि अभि सुनी उप। हो गया बाईस समझ में आया? इस तरह से गाना याद रखना, अब बाईसों को बटोर लेना है। समझ में आया? फिर बाईसों से कहीं से भी क्वेश्चन पूछेगा तो आप बता सकते हैं। क्वेश्चन कैसे पूछता है देखिए, आपको लिखल रहेगा परिचय, परिचय में कौन सा उपसर्ग है, कौन सा उपसर्ग। अब नीचे में ऑप्शन दिया रहेगा, ठीक है, है ना। देखो प्र, ठीक है, दूसरा में ऑप्शन दिया रहेगा परा, ठीक है, तीसरा में ऑप्शन दिया रहेगा परि, चौथा में ऑप्शन दिया रहेगा, ठीक है, अति। अब बताइए यह चारों उपसर्ग है, है कि नहीं है, ठीक है। अब ये चारों में से परिचय देखो, है ना, पहले से तो पता चलता है, है ना, कोई भी उपसर्ग है उस शब्द के पहले लगेगा कि अंतिम में? पहले लगेगा, है ना, शब्द के पहले लगता है, अंतिम में कौची लगता है? प्रत्यय, अंतिम में प्रत्यय, अब पहले कौची लगता है? उपसर्ग। तो इसका पहले होता है प, ठीक है, और दूसरा शब्द होता है प अरी, है ना, तो परी भी उपसर्ग है, नहीं याद है तो है ना गाना याद कर लो, समझ में आ गया। आ गाना गाना स्टार्ट करो, आ गिन गिन के ऐसे हाथ पर, पर परा अपसम अनु अवनिस निर दूस दूर आंग वि उत प्रति परि अति अधि अपि अभि सुनी उप। हो गया बाईसों, समझ में आ गया। इस तरह से याद रखो। अब बोलो इस बाईसों से अगर क्वेश्चन पूछेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूछ सकते हैं, है ना। देखिए यहाँ पर जो है निसन नीर, है ना, दूसरा दूर, आंगा भी उत, है ना, आंगा बोलते हैं, तो आंगा भी एक उपसर्ग है, आंगा भी एक उपसर्ग है, ऐसे लिखा था आंगा, ठीक है। आ, आ भी एक क्या है, उपसर्ग है ना। अगर बोलेगा कि आकार, आकार में कौन सा उपसर्ग है तो कौची बोलेंगे? आ। समझ में आ गया। अगर बोलेगा निश्चय, निश्चय है ना, तो निस है ना, नी आस, नी आस, तो निस है कि नहीं है उपसर्ग? निस उपसर्ग है। अगर निस उपसर्ग नहीं रहता तो ओकरा से पहले कौची लिखल है, निस यानी स से पहले कौची है, नी, तो खाली नी होता, तो नी है कि नहीं उपसर्ग, है ना, सु नी, नी भी है, है ना। लेकिन अगर दोनों वाला आ रहा है, दोनों अक्षर को मिलाकर आ रहा है तो दोनों अक्षर वाला होगा, अगर सिर्फ एक ही अक्षर से आ रहा है तो एक ही अक्षर वाला होगा। समझ में आ गया। तो इसी तरह से आपको इसको गाना के रूप में याद करना है। कैसे, है ना, गाना याद हो गया।